नमस्कार दर्शकों, चुनावी बेला में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं दीपिका। तो अभी हम खड़े हैं वार्ड नंबर चार में, जहां से रीता खन्ना जी जो हैं वो पार्षद पद के लिए उम्मीदवार चुनावी मैदान में उतरी हैं। तो आइए हम उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि उनका चुनावी चिन्ह क्या है और प्रचार प्रसार के दौरान लोगों का कैसा सहयोग जो है उनको मिल रहा है। नमस्कार मैम, एचटूडे में आपका स्वागत है।
धन्यवाद जी।
मैम, आप हमें ये बताइए कि आपका चुनावी चिन्ह क्या मिला है आपको?
मुझे चुनाव निशान मिला है सिलाई मशीन और तीसरे नंबर पे मेरा नाम है रीटा खन्ना, तीसरे नंबर पे सिलाई मशीन का निशान।
ओके मैम, हमें ये बताइए कि जैसे प्रचार प्रसार कर रही हैं आप, लोगों से मिल रही हैं, लोगों के बीच जा रही हैं, तो क्या समस्याएं जो हैं वो लोग उठा रहे हैं और कैसा सहयोग जो है उनकी तरफ से आपको मिल रहा है?
देखिए, मैं मैं पंद्रह से अभी तक पार्षद ही हूँ और मैं पाँच साल से लोगों के बीच ही रही हूँ और लोगों की पूरी समस्याओं को मैंने जाना है, समझा है और काफ़ी हद तक उन्हें पूरा करने की कोशिश की है। और कुछ समस्याएं हैं हमारी, जैसे सीवरेज की है, कुछ जगह पे हमारे गलियों में बड़ी नालियाँ डालनी हैं, क्योंकि हर जगह से छोटी छोटी नालियाँ आ रही हैं, तो मेन नाली पे बड़ी डाल नाली डाल के तो उसको हमने पूरा करना है, क्योंकि फिर कई जगह पानी पीछे हटता है। तो ये कहाँ एक दो जगह ये समस्या है और चार जगह हमारी सीवरेज की समस्या है जी। और प्रसार के दौरान हमें ऐसा तो कुछ नहीं, लोगों का पूरा सहयोग मिल रहा है, पूरा आशीर्वाद है उनका मेरे पे और पूरे इसके साथ, क्योंकि मैंने पाँच साल उन्हीं के बीच में बिताए हैं।
ओके मैम, तो आपकी प्राथमिकताएं जो हैं वो क्या हैं?
प्राथमिकता मेरी सीवरेज के लिए रहेगी पहले, और फिर बड़ी बड़ी नालियाँ जो मुझे मेन, जैसे प्रताप गली होगी या फिर रेस्ट हाउस वाली गली होगी, उनमें मेन गलियों में जो मेन में डालनी है बड़ी बड़ी नालियाँ। और जहाँ तक हो सकेगा हम सीसीटीवी का कैमरे का भी करेंगे प्रावधान। वैसे हमने पहले भी ये मुद्दा उठाया था तो कमेटी में उसका बजट का उन्होंने रखा था कि हमारे पास बजट नहीं है, लेकिन हमने बोला था कि मेन मेन चौराहे जहाँ हैं वहाँ सीसीटीवी कैमरे लगने चाहिए।
अच्छा मैम, इससे पहले भी आप पार्षद रही हैं?
जी।
तो मतलब उस टाइम आपने अभी मतलब ये जो 15 से लेके 20 तक था, इसमें आप पार्षद रही हैं, तो क्या जो काम है आपने अपने वार्ड में करवाए हैं?
मैंने सबसे पहला काम तो नाले में डंगे लगाने का है, वहाँ से स्टार्ट किया था। और साथ में वार्ड नंबर तीन और चार को जो जोड़ता है नाला, उस पे हमने एक पुली बनाई है। पुली के निर्माण से हमें लोगों को ये सुनने को मिला है, लोगों ने बहुत सराहा है उस काम को, और उन्होंने कहा है कि जैसे तीन नाले के साथ के जो घर हैं उनको कंस्ट्रक्शन भी कुछ करनी होती थी तो नाले के ऊपर वो मतलब अस्थाई पुल डाल के वो सामान वहाँ से वार्ड नंबर तीन में उतारते थे और चार तक लाते थे अस्थाई पुल डाल के। तो उस पुली के बनने से जो है वो तीन और चार का जो रास्ता है वो सरल हो गया है और लोगों को काम करने में भी आसानी हो गई है। तो बाकी हमने गलियों में टाइलें लगवाई हैं, सब काम किए हैं, ऐसा कुछ नहीं है। पानी की पाइपें जो हैं वो डलवाई हैं, बड़ी बड़ी पाइपें डलवाई हैं, ऐसा कोई एक काम जो है वो छोड़ा नहीं है। सीवरेज का भी किया है, लेकिन चार जगह हमें सीवरेज की अभी भी प्रॉब्लम है। दो जगह तो मतलब हमें लोगों की ज़मीन का है कि लोगों की ज़मीन से जहाँ होके गुजरेगी तो लोग ज़मीन नहीं दे रहे हैं, दो जगह वैसा है और दो जगह का काम जो है वो लगेगा। अभी एक साल तो अभी कोरोना की वजह से काम नहीं हो पाया, इसलिए एक टेंडर तो तभी वहीं रुक गया है।
अगर आप अभी पार्षद चुन के आती हैं, लोग आपको चुनते हैं, तो आप क्या काम जो है प्राथमिकता के साथ करवाएंगी?
सीवरेज और नाले का चैनलाइजेशन तो हमने डंगे लगाने पहले शुरू कर दिए हैं और जहाँ तक हो जाएगा मतलब कुछ एरिया जो है उस पर लेंटर डल जाएगा वहाँ तक। रेड़ी फड़ी यूनियन के लिए भी हमने काम किया है मैंने। तो पहले जो था रेड़ी लॉकडाउन के दौरान जो है वो जब रेड़ियाँ नहीं लग रही थी तो मैंने इस मुद्दे को भी उठाया है, अपने हाउस में भी उठाया और ये किया, और मैंने दो महीने का किराया भी माफ़ करवाया है अपने हाउस से, कह के कमेटी से दो महीने का किराया जो है माफ़ करवाया है। पहले उन्होंने हाउस में पास किया था कि रेड़ी फड़ी वालों से पंद्रह सौ रुपया पर मंथ लेंगे, जबकि वो तीन सौ रुपया लेते थे पहले, और पंद्रह सौ लेंगे तो हमने उस मैंने उस मुद्दे को भी उठाया था और फिर उन्होंने छः सौ रुपया किया तो मैंने छः सौ से भी कम करवा के चार सौ रुपया जो है वो रेड़ी फड़ी वालों का उनका किराया करवाया है और दो महीने का मैंने माफ़ भी करवाया है रेड़ी फड़ी वालों के लिए। तो मैं गरीबों के साथ, मैं उनकी आवाज़ से आवाज़ मिलाने वाली औरत हूँ और मुझे लगता है कि लोग मुझे सहयोग करेंगे, इस बात की मुझे पूरी उम्मीद है। धन्यवाद।
ओके, धन्यवाद मैम हमारे साथ बात करने के लिए। तो ये थी वार्ड नंबर चार से रीता खन्ना जी, जिन्होंने बताया कि जो भी मतलब अभी बचे हुए हैं काम उनको जो है प्राथमिकता के साथ करवाएंगी ये।